Hello everyone, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 October यानि 15 October के Current Affairs के बारे में आज तारीख है 15 October आप सभी को सुप्रबात और आज की इस तारीख में हम 14 October को जो कुछ भी घटित हुआ उसमें से हमारी पढ़ाई के लिए हमारे exams के लिए जो कुछ भी important है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं तो शुरू करते हैं आज के अपने current affairs को the first question तो पहला question as usual हमारा day का रहता है तो question है world standards day is celebrated on which day तो world standard day किस तारीख को मनाया जाता है options है आपके October 12, October 13, October 14 या October 15 तो जैसा मैंने बताया answer इस सवाल का हो जाएगा October 14 14 October को विश्मानक दिवस मनाया जाता है ठीक है अगर आपको इस वीडियो की PDF डाउनलोड करनी है तो उसके लिए आपको टेलिग्राम चैनल जॉइन करना पड़ेगा टेलिग्राम पे आप जाकर सर्च करेंगे add the rate Amantrivedi आपको वहाँ पर इसकी PDF मिल जाएगी टेलिग्राम पे जाकर सर्च करेंगे या फिर आप description box ओपन करेंगे तो वहाँ पे भी टेलिग्राम का लिंक मिलेगा और comment section में भी टेलिग्राम का लिंक पिन है वहाँ को आप जाइन कर लिजिए और वहाँ से आपको इसका PDF मिल जाएगा Instagram पे भी आप मुझे follow कर सकते हैं Instagram पे follow करने के लिए आप मुझे सर्च करें add the rate Amantrivedi और वहाँ से आप मुझे Instagram पे भी follow कर सकते हैं तो हमारा question था विश्रमानक तिवस कब मनाया जाता है जवाब है 14 October को ठीक है तो 10 October को हमने पढ़ा था 10 October को मनाते हैं World Mental Health Day ठीक है ये सारे आपको ध्यान रखने हैं इसलिए मैंने पिछले वाले डिलीट नहीं के October 10 के ध्यान रखने है World Mental Health Day October 11 को International Day of Girl Child October 12 World Authorities Day October 13 World Calamity Control Day और October 14 हमारा हो गया World Standard Day साथ ही साथ आज के ही दिन International E-Waste Day भी मनाया जाता है तो 2 दिन हो गया आज World Standard और International E-Waste Day और October 15 है Pregnancy and Infantlaunch Remembrance Day साथ ही साथ Global Handwashing Day भी है October 15 को और World Students Day भी है October 15 को October 16 को World Food Day World Anesthesia Day और साथ ही साथ World Spine Day तीन है अपके October 16 को है ठीक है अगला सवाल है Silicosis is a disease related to which of the following Silicosis जो बीमारी है वो इन में से किस से संबंदित है Silicosis बीमारी का संबंद इन में से किस अंग से है Lungs की बीमारी है Liver की बीमारी है Brain की बीमारी है तो Silicosis जो है आपका Silicosis Lungs की बीमारी है फेफ़डों से संबंदित बीमारी है ठीक है यह क्या है Occupational Lung Disease है जिसमें Silicosis is an often fatal lung disease caused by breathing dust containing crystalline silica तो basically जो ऐसे labor हैं जो ऐसे मजदूर हैं जो ऐसी जगह पे काम करते हैं जहां पे पत्थर की गिसाई या कटाई बगरा होता है वहाँ पे मजदूरों को Silicosis हो जाता है क्योंकि आप उस बहुत ही minute particles होते हैं आप उन्हें सांस के थूँ अंदर ले लेते हैं और उसकी वज़े से उन्हें Silicosis हो जाती है तो भारत में बहुत सारे workers लंबे समय तक अंगिनस्रमिक धूल के संपर्प में आने से धिरी-धिरी मृत्री की और बढ़ रहे हैं और इसे Silicosis के रूप में जाना जाता है धूल के संपर्प में आने के कारण Silicosis को एक व्यवसाइक विमारी या खतरे के रूप में वर्णित किया जा सकता है यह एक लाइलाज विमारी और स्थाई विकलांगता का कारण बन जाती है ठीक है तो यह फेफणों की विमारी है और इसके बारे में अभी बात चल रही है इसलिए मैंने इसे Current Affairs में रखा है अगला सवाल है तो इसका जवाब है आपका दीपा मलिक जिन्वा मैंने बताया था पैरलंपिय कमिटी की अध्यक्ष भी है आपकी दीपा मलिक और अभी इन्हें ओयो के स्वतंत्र निदेशक के रूप में भी नियुक्त किया गया है सुहास अलवाई ने Silver Medal जीता था बैडमिंटेन में अबनी लेखारा ने Gold और Bronze Medal जीता था सिंगरा जदाना ने Silver और Bronze Medal shooting में जीता था तो यह तीनों ही पैरलंपियन्स हैं और दीपा मलिक भी पैरलंपियन हैं और इन्हों ने इन्हें ओयो के स्वतंत्र निदेशक के रूप में निउक्त किया गया है ठीक है तो ओयो हॉस्पिटारिटी फर्म ओर्विल स्टेज लिमिटेट ने 2016 पैरोलंपिक खेलों में एक भारती एथलीट और रज़त पदक विदेता दीपा मलिक को कमपनी के निदेशक मंडल में एक स्वतंत्र निदेशक के रूप में निउक्त किया है मलिक का अनुभाव और यात्रा और रुमांच के लिए उनका जुनून आने वाले वर्षों के लिए अमूली होगा मलिक ओयो के बोर्ड में शामिल हो गए जिसमें रितेश अगरवाल के अध्यक्ष होने के अलावा तीन अन्य स्वतंत्र निदेशक और एक नामित निदेशक शामिल है ठीक है तो रितेश अगरवाल जो है ओयो के चेर्मेन है आप इसे ध्यान रखेंगे अगला सवाल है कि इंडियास फॉस्ट अटल कम्यूनिटी इनोवेशन सेंटर हैस बी लॉंजड एट विच विच प्लेस भारत का पहला अटल सामुदाइक नवाचार केंद्र की शहर में शुरू किया गया है तो ऑप्शन्स हैं आपके जैपूर, कानपूर, आगरा या फि कि पहले अटल कम्यूनिटी इनोवेशन सेंटर का उद घाटन किया गया या भारत सरकार अटल का इनोवेशन मिशन और नीती आयोग दोरा इस्थापित किया जाने वाला देश का पहला केंद्र है ये ACI का लक्ष उन नवोन में सी विचारों का समर्थन और पोशन करना है ज अपने वेशन को लाब होगा और अपने वेशन को उचाईयों पर ले जाना चाहते हैं तो बेसिकली ये आपके तरीके से इनोवेशन सेंटर है जहां पर आप इनोवेशन कर सकते हैं अपने आइडिया को प्रसुत कर सकते हैं और उससे आप उस आइडिया को बढ़े इस्तर तक ले जाय सकते हैं, अगला सवाल है, which bank is authorized to collect direct and indirect tax by RBI, recently हाल ही में किस bank को direct और indirect tax collect करने की अनुमती मिली है, RBI के दोरा, options है, ICICI bank, करूर वैशा bank, ATL payments bank, या फिर Indus in bank, तो जवाब है इसका Indus in bank, Indus in bank को हाल ही में RBI दोरा प्रतेक्ष और अप्रतेक्ष कर एकातर करने के लि कचपालिया, और headquarter है इसका पुने में, Indus in bank जो है, Hinduja group के दोरा own की जाती है, और इसके founder है, SP Hinduja, और Indus in bank found की की थी, 1994 में, मुंबई में अगे बढ़ते हैं, अगला है केंद्र द्वारा किस कंपनी को महारतन का दर्जा मिला है, हाली में किस कंपनी को केंद्र सरकार के द्वारा महारतन का status मिला है, तो options हैं आपके Oil India Limited, Power Finance Corporation Limited, भारत Electronics Limited या फिर भारत Petroleum Corporation Limited, इन में से किस कंपनी को महारतन का दर्जा दिया गया है, तो answer इस सवाल का है, Power Finance Corporation Limited Power Finance Corporation Limited को भारत सरकार के दौरा महारतन का दर्जा दिया गया है, Oil India Limited, भारत Electronics Limited और भारत पेट्रोलियम कॉर्परेशन लिमिटेट ये सभी नवरतन कंपनियां है ठीक है, महारतना स्टेटस क्या है आपका भारत सरकार ने पावर फाइनेस कॉर्परेशन लिमिटेट को हटकॉर्टन न्यू डेली में है, इसे 1986 में बनाया गया था इसके चेर्मेन और M.D. है रविंदर सिंग धिल्लोन और भारत सरकार के द्वारा राज जी के सौमित वाली पावर फाइनेस कॉर्परेशन लिमिटेट को महारतना का दरजा दिया गया नया दरजा PSV, PFC को अधिक परिचालन और वित्ती स्वायत्ता देगा PFC को 1986 में विद्धुद्बंतराले के सौमित में एक भारती वित्ती संस्थान के रुप में शामिल किया गया था या भारत की सबसे बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेस कंपनी है जो विशे इस रुप से पावर सेक्टर को समर्पित है आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में पावर मिनिस्टर का नाम बताएंगे मैंने दो तीन दिन में लगतार उनका नाम बताया है तो आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में पावर मिनिस्टर का नाम बताएंगे PFC को महारतना का दर्जा देने से वित्ती निर्णा लेने के दौरान PFC बोर्ड को बड़ी हुई शक्तियां प्रदान होगी महारतना CPSC को बोर्ड वित्ती उद्यम और संपूर सौमित वाली साहे कंपनियों को शुरू करने के लिए एक्विटी निवेश कर सकता है ठीक है हाँ जी चलिए आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है इंडिया है इस गौट विच रैंक इन आंस्ट एंड यंग इंडेक्स तो आंस्ट एंड यंग इंडेक्स में भारत को थर्ड रैंक मिला है अब यह क्या है इंडेक्स देखे भारत को जो रिन्यूबिल एनर्जी है ठीक है कंसल्टेंसी फर्म आंस्ट एंड यंग दोरा जारी अठावन बे अक्षय उर्जा देश आकर्सन सुचिकांग यानि कि जो रिन्यूबिल एनर्जी के इंडेक्स है उसमें भारत को तीसरा इस्थान बरकरार रखा है रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका मोके भूमी चीन और भारत शीर से स्थान रैंक में हैं तीन रैंक बरकरार रखे हुए हैं और इंडोनेशिया RESAI के लिए एक नया प्रवेश करता है इसमें इंडेक्स में पहली बार इंडोनेशिया की बात हुरी है यह एक नया PPA इंडेक्स है मतलब यह जो आपका Renewable Energy Renewable Energy Country Attractiveness Index है यह क्या है आपका एक तरीके से इस अंस्क्रण में पेश किया गया अक्षय उर्जा खरीद के आकर्शन पर केंजरित और देश के Corporate PPA बाजार की विकाश शमता को रैंक करता है तो बिसिकली यह रैंक करता है कि मतलब कितने लोग अक्षय उर्जा खरीद रहे है तो भारत इसमें से तीसरे नंबर पे आ गया है नहीं कि Renewable Energy के एक के परचेजर के रूप में इंडिया थर्ड नंबर पे है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला है मारा Who has been appointed as a chairman of World Steel Association Vishwa Ispaath Sangh के अद्धिक्ष के रूप में किसे न्यूत किया गया है Option है Sajjan Jindal, Naveen Jindal, Prashant Jain या फिर TV Naredran तो इसका जवाब है आपका Sajjan Jindal, Sajjan Jindal को Ispaath Sangh के अद्धिक्ष के रूप में न्यूत किया गया है Naveen Jindal, former Member of Parliament भी रहे है और Naveen Jindal, Chairman है Jindal Steel के and Jindal Power के Prashant Jain, CEO है JSW Steel के और TV Naredran, CEO है Tata Steel के Sajjan Jindal, World Steel Association के Chairman अद्धिक्षर प्रवन निश्चिन दिश्च्षर Sajjan Jindal को 2021-22 के लिए अद्धिक्ष चुना गया है Jindal, WSA के अद्धिक्ष के रूप में सेवा करने वाले भारत के पहले प्रतिनी थी है JSW Steel, Vivid 13 Billion Dollar JSW Samhu का प्रमुख वेवसाय है और भारत और दुनिया भर में लहो इसपात उद्धियोग में लगा हुआ है तो World Steel इसपात उद्धियोग के लिए केंद्र बिंदू के रुप में कारे करता है और इससे रेलेड़ेट इसमें काम होते है World Steel Association के स्थापना 1967 में होई थी और इसका मुख्याले ब्रुसेल्स बेल्जियम में है तो बिसिकली जो सज्जन जिंदल है ये भी JSW Steel से ही जुड़े हुए है अगला है विश किस बैंक ने पूरे भारत में Micro ATMs लगाए हैं विश बैंक हैस लॉंच्ट Micro ATMs across इंडिया ICICI Bank, KOTAK Mahindra Bank, ATL PANINETS Bank या फिर INDECENT Bank तो इसका जवाब है KOTAK Mahindra Bank KOTAK Mahindra ने पूरे भारत वर्स में Micro ATMs launch किये हैं ठीके, अभी ये Micro ATMs क्या है KOTAK Mahindra Bank ने Private Lender Bank Kovitak Mahindra has announced a launch of Micro ATMs across the country Customers of all banks who possess a debit card can use a KOTAK Micro ATMs for key banking services such as cash withdrawals and checking account balances A mini version of ATMs, Micro ATMs are small handheld devices The bank will use its extensive business correspondence networks to launch Micro ATMs So Micro ATMs kya है? It's a simple, innovative and highly effective solution to deliver essential banking services such as cash withdrawals in a convenient manner to people residing in relatively remote locations It is a viable alternative to a regular ATM for allowing for faster expansion and increasing banking touch points for consumers KOTAK's network of Micro ATMs across the country will help customers of all banks to get easy access to their bank accounts and promote financial inclusions So basically, this is a micro ATMs launch who has been made brand ambassador of Firebolt Firebolt wearable watches who has made brand ambassador? Ranveer Singh, Swarav Ganguly, Virat Kohli and then Akshya Kumar So Ranveer Singh has made Coinsic Kuberr brand ambassador Swarav Ganguly has made Coca-Cola brand ambassador continue to be continued He was already before, but he was continuing to be continued Virat Kohli He was made Firebolt brand ambassador and Akshya Kumar MyLab Discovery Solutions He was made a brand ambassador Okay? What is India's rank in Global Hunger Index? What is India's rank in Global Hunger Index? How much rank in India's Viswva Hunger Index? 83rd, 100th, 102nd or 103rd? So this answer is 100th and 3rd And it's very sad that that India's rank in Global Hunger Index is so bad So in the Global Hunger Index, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Pakistan, Bangladesh, Nepal has come in 101th and I have handed in 3rd and I have marked it You will correct it 101th, 101th, 101th 101th and Papua New Guinea, 102th, Afghanistan, 103th, Nigeria, 103th, Kongo, 105th The only 15 countries have been in this year This means that only 15 countries have been in the world which are in the world and others have been in the world The West Vick, Bhunk, Siuchikang, in 2021, its rank in 2020, 94th, from its rank in the past 10 states and in the past 10 states, which is in the past 10 states, which is in the past 10 states, which is in Pakistan, Bangladesh and Nepal in 2006, in the beginning of the GHI, the American State of Antirashri Khad Diniti Anusandhan and Germany's state of wealth hunger life caused by Prakashit in 2007, the Irish NGOs conserved worldwide as well as a Prakashik So, in this rank, one-handed first and this is very bad Okay? This is another fact that you can note and remember Upper limit for legal abortions increased till 24 weeks So, in some cases, in special categories of cases which are the upper age of legal abortions 24 weeks which were only 20 weeks which were only 20 weeks having an abortion so, before 20 weeks how can it be and now an even 24 weeks This was only specific cases in some cases in only specific cases in some cases What footballer received back the record 名elikit? in the fact, who footballer received back the record? also, with Neymar, Messi, Ronaldo or Sunil Kshitri? So, the answer is Sunil Kshitri that have the record because Sunil Kshitri has the record चेंपिनर्शिप के मैंच के मैच के मैंच में 62 मिनट में गोल करके 77 गोल के अंतराश्टी गोल रिकॉर्ड को पीशे छोड़ दिया इसके बाद छेतरी ने एक और गोल किया और उसके अंतराश्टी गोलों की संख्या हो गई 79 तक लेगे जो दुनिया में तीसरे सक्री अंतराश्टी गोल स्कोरर बन गए है अने दो सक्री खिलाडी जो फिशेतरी से आगे है उसमें अर्जेंटीना के लियोनल मैसी 80 अंतराश्टी गोल है उनके और पुर्तगाल के कृष्टेन और रिणाल्डो 115 अंतराश्टी गोल है ठीक है अब यहाँ पे लियनल मैसी और क्रिश्टियन रेनाल्डो की फैंस भीर सकते हैं सुनी शेत्री कौन है? सुनी शेत्री भारती राश्टी फुट्बॉल टीम के वरतमान कप्तान है वो भारत के लिए सरभादिक कैब्ड खिलाडी और सरभादिक शीट्स गोल करने वाले खिलाडी बन गये सुनी अक्टूबर 2021 तक वह सक्री खिलाडियों में तीसरा सबसे बड़ा अंतराश्टी गोल स्कोरर और अब तक का छटा सबसे अधी गोल करने वाले खिलाडी बन गए हैं ये सक्री ये की बात हुरी जो अभी भी खेल रहे हैं उन्होंने भारत को 2007, 2009, 2012 नहरू कप और 2011 SAFF Championship जीतने में मदद हासिल की थी उन्होंने भारत को 2008 SAFC Challenge Cup जीतने में भी मदद की इसके माद्यम से भारत ने 27 वर्सों में पहले FAC Asia Cup के लिए क्वालिफाई किया था शेत्री को 2007, 2011, 2013, 2014, 2017, 2018, 2019 में रिकॉर्ड 6 बार AIFF Player of the Year भी चुना गया है और उन्हें 2011 में प्रतिष्ठित अर्जुन पुरसकार, 2019 में भारत के चौते सबसे बड़े नागरिक पुरसकार, पदमिश्री से भी सम्मानित किया गया था और अभी जो हमारी रैंकिंग है उसमें नंबर वन पे है क्रिस्ट्याइन रोनाल्डो जो की पॉर्टगाल से हैं उनकी 115 रैंक है अली दाई इरान के थे, इनकी 109 रैंक है, मुक्तार दाहारी मलेशिया के 89 रैंक है, 89 गोल है इनके और फेरिक पुसकास हंगरी के हैं 84 गोल्स है लिएनल मैसी अर्जेंटिना के फिफ्थ नंबर पे हैं 80 गोल्स है और गोल्फरेज चैतालू और सुनीर शित्री अभी 6th spot शेयर कर रहे हैं ये जांबिया के हैं और इंडिया के हैं अली मखबूट, United Arab Emirates के 78 और हुसेन साहीद, Iraq के 78 और पेले ब्राजील के 77 गोल्स से 10th नंबर पे हैं तो भारत के सुनी शित्री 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 स्पॉर्ट पे आगा है और बहुत प्रवेबली इसके लाब आप एक और याद रख सकते हैं कि भारत का पहला वन हेल्थ कॉ कॉंसर्टियम देने देश के उत्तर पूर्वी हिस्से सहीत भारत में जिनोटिक के साथ साथ ट्रांस बाउंडरी रोग जनक हो यानि कि ऐसी बीमारियां जो की वायरस बैक्टिडिया संक्रमणों के से हो रही हैं उनकी निगरानी करने के लिए परकलपना किया 14 अक्टूब इन अक्ति है अगला है गलोमल क्लैमेंट राइंडिक भारत कि रहा है तो 1st 5th 60 अफीज सेवन तो यहां पर हम अच्छा कपर कर रहे हैं बींदिया की रैंक डों वर्ल्ड ग्लोबाल क्लाइमेंट में सेवंध रही है ठीक है अनेर्ध पे अमझाबीक है मॉजंबीक है सेके billion मुम्बे, है थर्ड पर बहामास, होर्थ पर जपान, मलावी, है इस्लामीक रिपबरिक अफ़िस्तान हैं, एड्वन्ट कामें इंडिया है, ठीकिए, एर्थ पर साओथ सुदान, नाइजर या, टैंथ पर बुलाबिया, तो India has improved its ranking from last year, पिछले साल से बहतर किया है, 2021 के सूचकांप में, साथमें स्थान पर है, जब कि 2020 के स्थान में, पाँचमें स्थान पर है, ठीक है, मतलब सुधार किये है, हम नीचे आया हैं, तो यह बहतर है, अंतराश्टी पर्यावरन थिंक टैंक, जर्मन वाच ने ग्लोब पर Risk Index करिये है, तो Global Climate Risk है, ठीक है, Risk Index की बात हो रही है, Risk Index में भारत की रैंक आइसी रही और ये खराब चीजी है, तो भारत की रैंक 7th हो गई है, तो यह बहतर है, अगला है, भारत ने किस देष के साथ युद्धाब्यास का आयोजन करता है, भारत इन में से किस देष के स एक्सराइज युद्धभ्यास एक्सराइज जो है वो किस देश के साथ होती है UK, US, France और फिर स्री लंका तो यूएज के साथ में होती है और यह अभी शुरू हुई है UK के साथ में होती है Ajay Warrior, 프랑स के साथ शक्ति और मित्र शक्ति होती है स्री लंका के साथ में युद्ध अभ्यास को exercise है ये US के साथ होती है भारत और अमेरिका दुपक्षी सैन सहयोग को बढ़ाने के लिए शुक्रवार से अलास्का में 15 दिन का मेगा सैन अभ्यास शुरू करेंगे भारती सेना ने गुरुवार को कहा कि युद्ध अभ्यास नाम के इस सैन अभ्यास के सत्रवे संसकरण के आयोजन का आयोजन अलास्का में जॉइंट बेस एलमडोर्फ रिचर्टसन ने में 15 से 29 अक्टूबर तक किया जाएगा भाग लेने वाले भारती जत्ते में भारती सेना के इंफेंट्री बटालियन के 350 जवान सामिल होंगे सभ्यास का पिछला संसकरण फर्वरी में बीका नेर की महाजन फील्ड फाइरिंग रेंज में अवजित किया गया था तो इस साल यह अलास्का में हो रहा है इसके लाब हो हैज बीन क्राउंड मिस अर्थ इंडिया 2021 मिस अर्थ इंडिया 2021 के से चुना गया है और रश्मी माधुरी वन्शिका परमार मान ओर इंडीया एंड मिस्वर्ल 2007 बनी थी यह और मनाशावारनसी कोन है मनाशावुराणसी फैमिना मिस अंडिया 2020 2020 की मिस अंडिया दूर परमीनर के लिए राज-दूद के रुप में कारे करती है ठीक है तो इसमें से जवाब है आपका निकोल पाशनियान और महंदर राजपक्षे स्री लंका के प्राइमिनिस्टर है ये तर्की के प्राइमिनिस्टर है से अर्मेनिय के हो गये है और इनकी बात हम क्यों कर रहे है क्यों है क्यों आशा करता हूँ आप कोई वीडियो पसंद आया होगा इसवीडियो की हम इसे पहुचा सकें ठीक है बाकी एडिटोरियल वाली क्लास भी आपकी शुरू हो जाएगी अब से रेगुलर हो जाएगी वो चीज ठीक है so thank you so much for watching this video have a very great day take care bye bye